हेलो इस्टेट्स वेलकम टूर चैनल अशोका बेलो जी मैंशल फामित्यवारी आज मोस्ट इंपोर्टेंट कोश्चन्स की सीरीज में एक बहुत इंपोर्टेंट चाप्टर इकालजी का जो की काफी वेटेस होता है एक्जाम में नीट के चाप्टर का नाम और्गनिजम पॉपलेशन देन कमिनिटी देन अंसर प्लीज एको सिस्ट्म एंदेन बैस्ट क्या होगा बैस्ट तो अप्शन चेक कर लेजेगा पहला अप्शन क्या होना चाहिए पॉपलेशन तो ठीक है बट दूसरा बैस्पेर नहीं होगा सेकेंड इको सिस्टम पॉपलेशन इकोस्फेर उल्टा हो गया पॉपलेशन इकोस्टम बास्फेर ये ठीक है पॉपलेशन इकोस्टम बास्फेर इट इस अ करेक्ट अंसर तो अप्शन C is the right answer the basic unit of study in the ecology is तो basic unit केकर हम बात करेंगे ecology में तो क्या हो जाएगा अंसर पहला आपका है population second community third is ecosystem and fourth is the individual organism तो individual organism ही सबसे basic unit है पहले question मैं भी आपने देख लिया तो आंसर सुद भी question number third biosphere is called biosphere is called planet earth ecosystem या ecological निके बोट एन वी या इकोटोन तो भाई या बाइस्फेर जो होता है यह ecological निके नहीं होता इकोटोन नहीं होता यह कुछ और है हम बात आगे बात करेंगे planet earth ecosystem की बात करते हैं biosphere में question number four आपको well known है ecosystem क्या होता और biosphere क्या होता बहुत टेक्निकल सवाल नहीं है question number four में matching करके पुछा है आपसे कि टेंसले क्या क्या function है रीटर का क्या function है क्या मदब क्या किया है नहीं तो आड़ी मिश्रा साथ is the father of ecology in India तो यह तो sentence मैच कर जाएगा बी जो है यह मैच करा लिजए आप बी फॉर सेकेंड बी फॉर सेकेंड अब आगे देखते हैं कि टर्म की ecosystem किस ने दिया है रीटर साथ ने क्या किया अर्नेस ठेकल ने क्या किया तो इनकी matching जड़ा चेक करें उसके बाद हम answer कर पाएंगे तो आप चेक कर लेजेगा answer should be a का 4 मैंने बोला था b का second तो b का second तो इसमें है तो a answer नहीं हो सकता आपका फिलाल a का 4, b का second, c का 1 and d का 3 आप match कर लिजएगा यह function है और यह fact है आपको याद करना पड़ेगा किसका क्या function है अगला शवाल बहुत अच्छा है यह आपको सीखना चाहिए question number 5 question number 5 में क्या है कि correct of identify a b c with respect to climatic zone and latitude tropical जो देकि जब आप कभी इसको बनाते हैं तो यह मान लिजे हमारी equatorial lining है और यहाँ zero है तो यह जो हमारा होता है this is a tropical उसके बाद हम बात करते हैं इसके उपर वाला subtropical then हमारा temperate होता है और भी है उपर बट फिलहाल इसमें तीन ही की बात करना है तो हम लिजेते हैं ट्रपिकल जो होता है यह zero से पीस तक होता है zero से पीस तक उसके बाद subtropical जो होता है वो चालिस तक होता है और उसके बाद जो तो हमारा temperate है वो 40-60 होता है तो अब ट्रोपिकल में कितना हो जाएगा जीरो से 20 सब्ट्रोपिकल कौन सा होगा 20-40 सब्ट्रोपिकल अपने पार रखा होगा temperate कितना हो जाएगा 40-60 और architect 60-80 यह लास्ट वाला जो हुआ रहा हो तो इस तरीकी की बात हम करते हैं बहुत इंपोर्टेंट सवाल है अंसर क्या हो जाएगा डी अच्छा सवाल है याद रखे मैं कई बार बोल चुका हूँ एक ही बाद पर सब्सक्किते हैं एक और जिकल निके किसी अर्गनेजम का किया यह वह जगाँ हैं जहां पर अपना काम करता है मतलब जहां पर उसका प्रफेशन जहां पर जो उसका प्रफेशन है वह एक बाद कर झाय होता है कि से यह किृता तो वो अपने maximum चीजों का इस्तिमाल करता है याद रखिएगा तो ecological निके क्या है यहाँ पर हम range of conditions it can tolerate the resources it utilizes बिल्कुल अपने सारे resources से इस्तिमाल करके वो function करता है तो काफी अच्छा सवाल यह अपका मान सकते हैं तो देखिए दिक्कत क्या और यह कि यहाँ पर हम एक answer नहीं कर सकते क्योंकि सारे answer काफी हद तक पास पास है range of condition that can tolerate functional role भी है functional role कप करेगा अपने resources का इस्तिमाल करेगा तो answer condition में tolerate कर पाएगा तो अपने profession को perform कर पाएगा answer बेहत important question और यह नया जुड़ा है NCRT में तो यह बार-बार पुछा जा सकता है identify the biome इसको पहचानी है कि कौन सा बायोम है यह देखिए अगर आप इसको डाग्राम में अपने पढ़ा होगा तो आप इसे easily recognize कर सकते हैं यह हमारा क्या हो जाएगा dessert then अब देखिए seven जो है इसमें हम note कर लेते हैं फिर हम answer करेंगे A क्या है B क्या है C क्या है D क्या है यह हमसे पूछ रहा है तो आईए match करते हैं A क्या है हमारा A अभी हमने पीछे देखा dessert था यह a dessert हो जाएगा आप चेक कर लिजाएगा बी grassland होगा A dessert बुला ना मैंने A dessert B grassland हो जाएगा अब दूसरे आप आरा असानी के साथ इस सवाल को कर सकते हैं देखे इसमें match करना होता है गलती ने करना और C हमारा क्या हो जाएगा चंपरिट और D कोनिफेरिस तो answer सुद्धी बी यह फैक्ट है इसमें कुछ बोल नहीं सकते जादा बट सवाल ecology में ऐसे ही बनते हैं बेहत अच्छे वाले और आसानी से आप कर लेते हैं चले नेक्स कुश्चिन The tree biomes are sorry tree biomes नहीं tree less biomes सवाल को थुड़ा साभानी से पढ़ना है The tree less biomes सवाल अब देखें tree less biomes जो basically होते हैं वो टुंड़ा में चुकी जो precipitation है वो बहुत कम होता है इसलिए tree बिलकुल नहीं मिलते हैं आपे और dessert में भी नहीं होता है याद रखिएगा dessert में भी इसमें भी आपको नहीं मिलता लेकिन grassland में भी नहीं मिलता dessert में पेंड दिख जाते हैं अपने फिल्मों अगरा में देखा होगा लेकिन आपने खुद देखा हो grassland में बहुत rarely trees दिखते हैं इसलिए हम answer D करेंगे कोई confusion ना पा ले ये आपको याद करना है सब question number 9 the important feature that determine the difference in the environmental condition of different zone वो important feature जो अलग-अलग zone को decide करता है मतलब environment की अलग-अलग zone को decide करता है तो क्या चीज़ें हो सकती है में लिए करें light and precipitation not bad light temperature soil precipitation ये बहतर आंसर हो सकता है precipitation temperature soil temperature भी आंसर हो जाएगा तो कि इसमें काफी चीज़े आ रही है एक कोई पूछे तो temperature कर देना question number 9 global warming is the increase of the earth average is temperature due to effect of greenhouse its impact है ये सवाल यहाँ तो दिया हुआ है क्योंकि ecology की बात कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं सवाल यह भी ना हो सकता है लेकिन ये question actual में environmental issues का है बहुत अच्छा सवाल है तो environmental issues में यह बहुत अच्छे से explain क्या जा सकता है वहाँ पर पूरी line लिखी है कि जब भी बर्फ पिगलेगी temperature बढ़ेगा तो ice sea level बढ़ जाएगा ice melt कर जाएगी और उससे कहीं ना कहीं temperature affected होगा तो rise in sea level yes melting of ice future pushing of tropic into temperature temperature toward pole तो ठीक है temperature बढ़ सकता है तो फिलाल यह answer T हो जाएगा यह information environmental issues chart हमें वहाँ पर जाएगा next question is the ecologically most important factor is अभी मैंने आप से पीछे बोला तो कि यह भी सवाल आ चुका है कि सबसे important factor कौन सा होगा तो rainfall हो सकता है temperature हो सकता है light हो सकता है humidity transpiration नहीं है यहांकी humidity answer कर दोगे तो answer क्या हो जाएगा B temperature okay question number 12 इन्हें population per capita birth rate is 0.17 and per capita death rate is 0.04 तो आप देखिए पूछ रहे कि a unit time period the value of intrinsic rate या natural increase r is कैसे करेंगे आप सभाल बता है करिए comment मेंस आप okay r वराबर b minus d birth rate minus death rate birth rate कितने दी होई है 0.17 और death rate कितने दी है 0.04 answer आगे 0.13 पांसे सुद्धी ए चली question number 13 find out the wrong match wrong match find out करना है पहला option आपका है कि दूसरे के परियावाची कह सकते हैं अब इक्टो थर्म cold-blooded और पोकिलो थर्मस दोनु सही statement है इस्टीनो है लाइन टॉलरेट वाइड रेंज जी नहीं इस्टीनो है लाइन नैरो रेंज आप आप सेलेटी को टॉलरेट करता है और यूरी है लाइन वाइड रेंज को करता है तो सी आंसर गलत हो गया इसलिए रौग है question number 14 ये fact है आपको पता होना चाहिए यूरी थर्मल अब यूरी थर्मल में हम लोग आएंगे ऐसा क्यों होता है यूरी थर्मल में हम लोग क्यों आएंगे क्योंकि मतलब चलिए आप बताईए हम देखते हैं इस्टीनो थर्मल है यूरी थर्मल है यूरी हैलाइन है इस्टीनो पहली बात इस्टीनो हैलाइन क्या होता है जो नारो रेंज को टॉलेट करेगा और यूरी हैलाइन क्या होता है जो नारो मतलब सॉरी ये हमारा A, stenothermal, reptile इसमें आ सकता है, यस आ सकता है, क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा toleration capacity नहीं के बात कर सकते हैं, cold blood होते हैं तो A third हो गया, अब A third C में नहीं है, urethermal, अब urethermal में हम लोग आ सकते हैं, क्योंकि temperature को tolerant कर लेते हैं, तो B का 4, B का 4 किसमें, अब यह भी कट गया, अब बचे दो answer मारे पास, this is and this is, तो answer सुर्भी, और भी check कर लिजेगा, C check कर लिजेगा, D check कर लिजेगा, तो आपको answer मैं बता देता हूं, answer is A, question number 15, क्योंकि यहां पर information है कि क्या होता है, अगली अगला भी line NCRT के फिर है, fact है, कि कितना salinity concentration होता है, तो अगर आपको याद है, तो आप कर पाएंगे, क्योंकि समें कोई concept नहीं लगने वाला है, कि आप इसको match करा लेंगे, चले, salt concentration in parts per thousand for hyper saline lagoon, अब hyper saline में आपको याद होगा, more than 100 होता है, C में 35-35 के round होता है, याद कर लेज़ेगा, तो चेक कर लेज़ेगा, तो चेक कर लेगा, तो फिर इसको चेक करेंगा, 15, तो देखे, होगा क्या है, कि hyper saline में मैंने आपसे कहा कि 100 के उपर, C में 30-35 और inland water में 5 से कम, तो answer सब्सक्राइब भी यह दोनों हो नहीं सकते, बच में जब बहर चरूर कहूंगा, इसके 1000 से confused नहीं होगे, D answer हो, यह याद होना चाहिए, C temperature range from sub 0 in the polar areas and high altitude more than 50, ठीक है, not bad, यह ठीक लग रहा है, हो सकता है यह, ठीक है, आगे चेक करते है, पूचर, correct statement आप से इसमें पूचा thermal wind, temperature exceeds 100, temperature कितना मैं जा रहा है, 100 जा रहा है, okay, mango tree तो यह भी ठीक है, अभी मैंने आप से पीछे ही कहा, कि यह ठीक लग रहा है, दोनो, mango tree can grow in Canada, जी नहीं, cannot grow, अनन जर्मनी, tuna fees are easily available, no, NCRT ने लिखा है, rarely caught, याद होना चाहिए, rarely caught, cofides grow in, तो यह तीसरा statement हमारा क्या हो गय cofides grow in sad areas, ठीक है, और पार कितना होता है, 4 to 700, तो अपसन दिखनी रहा है, 1 only, correct नहीं है, नहीं, गलत होगे, 5 only, नहीं सर, 3rd, 4th, 5th, 3rd तो गलत है, प्रिया आंसर नहीं चाहिए, 1, 2, 4, 5, D आंसर होगा, 16, यहा ता अच्छा सवाल, कुछन नमबर 17, कर यह अंसर बताएं ज़रा, तब पापुलेशन एड टाइम T1, यह आपको डारेक्ट याद होगा, कि जब भी हम बात करते हैं, तो यह जो प्लैस आया है, X, जब भी पापुलेशन काउंट करते हैं, तो N T, प्लैस, अब हम बर्थ जोडते हैं, और Immigration जोडते हैं, माइनस, डेथ प्लस Immigration, अब यह हो सकता है, अगल बदल भी हो सकता है, तो X is Immigration, X Immigration एक बार हो सकता है, बट जो Z है, यह वाला, यह mortality हो सकता है, हम ड़क सकते हैं, जब ना मिले तो, X is Immigration and Z is Natality, जी नहीं, Y is Immigration, अब Y का हैं, यह वाला, यह Immigration हो सकता है, बट W is Natality, यह Natality नहीं हो सकती, यह Death है, Mortality होगी, यह भी नहीं हो सकता, Y is Immigration and W is Mortality, यह भी संभो नहीं है, क्योंकि W, Mortality and Y is Immigration, Y में Immigration है वो, तो आंसर क्या हो जाएगा, इस Hit and Trial पे करेंगे अंसर हम, आंसर इस A, आप एक्जेक्ट बैकर्ट के नहीं बाट जाएगा, इधर वाला यह होता है, तो उससे नहीं लगेगा, Q18, Eutrophic Lakes are Rich in, पहले हम सको मिटा देते हैं, जिसे क्या कुछ साफ देख चाए, Q18, Eutrophic Lakes are Rich in Nutrient and has High Biological Productivity, Not Bad, Animal do not respond to photoperiod but plant do so, देखे, Animal और plant दोनों photoperiod को respond करते हैं, तो यह आंसर हमारा गलत हो गया, Oligotrophic Lakes are Poor in Nutrient and Clear and Low Biological, अब Nutrient का में तो Biological Level Productivity अपने आप कम होगी, तो पढ़ने की ज़र्वत नहीं है, आगे B आंसर हो जाएगा, Question No.19, अब देखे, वही सवाल जो भी हमने पीछे किया, उसी का दूसरा प्रारूप है, अब मैंने आपको फिर पीछे कहा था, कि इसमें कसम खाके मत बैठ जाएगा, कि जो NCRT में जैसे बना है, हम वैसे ही करेंगे, तब तो आपका अंसर ही नहीं लगेगा, क्योंकि वह आप्सन में देगा नहीं तो फिर दिक्कत हो जाएगी, फिर भी यह जो प्लैस है, यह प्लैस में क्या बर्थ की बाता, या तो यह बर्थ हो सकता है, इस बर्थ और इस इस इमिग्रेशन, रिवर्स भी हो सकता है कुछ भी, यह आप मॉर्टलिटी कह सकते हैं, और यह आप इमिग्रेशन कर सकते हैं, मैं फिर कह रहा हूँ यह चेंज हो सकता है, A. Immigration, यह हो सकता है, B. Immigration, B. Immigration, कभी नहीं हो सकता है, गलत, A. Mortality नहीं हो सकता, A. Immigration नहीं हो सकता, अब आंसर बता दीजे, अब तो मैंने सब यह बुल दें नहीं हो सकता है, तो आंसर सुब भी D. A. Immigration, B. Natality, C. Mortality, and D. Immigration, तो फुस्सर नमबर 20, इन विच और फॉल्लिएं जोन्स ऑफ डीप लेक लाइट दो नोट रीच, तो आपको यह बात पता होनी चाहिए, यह जोन्स क्या होता है, हम यह सेपरेट जोन्स का अलग से एक वीडियो आपको देंगे, कि कौन से जोन में लाइट जाती है, किसमें होता है, कि एन शाडी ने बहुत फोली सी बात करी है, तो अभी तुम आपको बता देते हैं कि डीप लेक में लाइट कहां नहीं पहुंचती, तो लाइट जो है वो लेटोरल, सबसे बाहर का जोन लेटोरल, दोनों साइट का, तो यहां के तो लेमनाटिक, जैसे गर यह बात करें, तो यह वाला लेमनाटिक और यह दोनों लिटोरल, इस तरफ होला, इसके नीचे प्रफंडल और सबसे नीचे बैंतिक, तो बैंतिक और प्रफंडल, यहां लाइट नहीं पहुंचती, यहां दोनों में पहुंचती है, बतलब अगला आपसन देखते हैं, प्रफंडल और यहां बनतिक, तो आंसर सुथ भी, ट्वंटीक आंसर क्या हो जाएगा, C, बेहत अच्छा सवाल, हुमस इस, कुर्शन में प्रोलीवन, डार्क कलर्ड अमॉर्फिस सबस्टेंस, स्लाइटली असेडिक, कोलाइडल सबस्टेंस, एक्ट इस रिजर्वार अफ नूट्रियंट, एंड रिलेटिड विद आल अफ देखते हैं, डार्क होता है, आपने पढ़ा है, स्लाइटली असेडिक होता है, और कोलाइडल सबस्टेंस इस नूट्रियंट होते हैं, तो फैक्ट है, दी अंसर, विच अधा फॉलिंग स्वाल इस प्लांट ग्रोथ, कौन सी श्वाइल वेस्ट है प्लांट ग्रोथ के लिए, श्वाइल में आपको पीडोलाजी, अटलफलाजी असा पता होना चाहिए, पीडोजनेसस, इस सब जरूरी याद रखिएगा कि क्या होता है, शैंडी श्वाइल, क्ले श्वाइल, बोथ हैंड याद लूम स्वाइल, तो here is the answer, लूम स्वाइल, लूम स्वाइल काफी अच्छे, दो मट मेंटी हिंदी हम बोलते हैं, कॉस्टर नमबर 23, which of the following has a negative effect on the population growth, easy सवाल है, मतलब population में negative growth, मतलब negative effect क्या काज करेगा, अब negative effect वो करेगा जो घटा रहा हो पापुलेशन को, तो कौन घटा रहा है, immigration बढ़ा रहा है, यह घटा रहा है, immigration और mortality यह ज़्यादा घटा रहा है, और यह सिर्फ बढ़ा रहा है, तो answer should be C, आप कहेंगे sir, B क्यों नहीं, मैं कहां मना कर रहा हूं कि B, लेकिन यह ज़्यादा चांसर है सी, कॉस्टर नमबर 24, 24 में कह रहे हैं, identify the types of organism marked as A, B, C on the basis of response of organism toward fluctuating environment condition, देखे, होगा क्या, कि identify कर रही, तो अप फिर से यहाँ पर मैं कहांगा, heat and trial लगाई है, यहाँ पर heat and trial से ही सवाल लगेगा, पहला जो आपके उसके बार में पता होना चाहिए, कि क्या है, यह क्या है, जो समय के साथ, मतलब जैसे से बाहर का system बदल रहा है, temperature बदल रहा है, तो internally बदल रहा है, तो यह conformer हो जाएंगे, बी क्या है, हमारा regulator है, बाहर कुछ भी हो, अंदर हमारे सेहत पे कोई फर्क नहीं पड़ता, तो 99% animal और लगबक सारे के सारे plant conformer होते हैं, हम mammals और bird इसमें आते हैं, रेगुलेटर में, mammals और bird दो लोग आ है, आइए देखते हैं, कोई option मिल रहा है कि इसमें, यह option में देखे, मतलब क्या है, यह वे कह रहा है, 99% of animal and nearly all plants, अभी तक तो यह option हमें ठीक लग रहा है, यह partial regulator, जी नहीं, यह नहीं हो सकता, और यह को कह रहा है, regulator, यह regulator ही नहीं, तो गलत हो गया, फिर भी और चेक करते ह हुझे में एक information हमें में ले कि protetheria के कुछ members जो होते हैं, वो क्या होते हैं, partial regulators होते हैं, याद रखिएगा, even hibernation तक भी कर सकते हैं, तो answer सुर भी A, question number 25, 25, 25 में, read the following statement and find out, correct है, incorrect, दोनों में से को यह ही होगा, पासने दीए सवाल तक, correct, तो success of mammals, mark करें, success of mammals, on earth is mainly due to their ability to maintain, कम से कम पांच बार के लाप्यम्टीम सवाल पूचा जा चुका है, कि मैमेल्स के success का क्या राज है, तो क्यों यह राज यह ही है, कि body temperature को maintain कर लेता है, कोई भी अपनी चीजों को retain कर ले, बाहर कोई फर्ब कुछ भी हो, अपने अंदर की चीजों को maintain कर ले okay, you can success, you will success, definitely you will success, तो पहला answer सही होगा, migration is restricted to animal only and in plant, even the propagules cannot migrate, they can seed or spore migrate कर सकते है, आपका पता है, गलफ ही है, diapos is a stage of suspended development in the many geoplankton, yes, ठीक है, most of the animal can maintain the internal homeostasis, जी नहीं, most of the maintain नहीं कर सकते है, कुछ करते है, in कर मर फर्फर्मस, the body temperature changes with the ambient temperature, body temperature, क्या हो जाएगा, body temperature changes with ambient temperature, but the asthmatic concentration of the body flow do not change with the ambient water asthmatic concentration, जी नहीं, कुछ भी में नहीं होता, सब का सब चेंज हो जाएगा, तो one correct and third correct, correct पूछ रहा है, तो answer should be B, अच्छा सवाल, information basis or fact, के साथ साथ थूड़ा सा concept भी, the factor which play a very important role in the formation of major biome, देखे, किसी भी biome को बनाने के लिए, क्या चीजें चाहिए होती है, हमने पीछे आपके साथ डिस्कस किया, तेकि एक तो बारिस, बारिफ, टमपरिचर, मतलब तीन चीजें बहुत important है, since क्या हुआ, temperature and wind, wind नहीं matter कर रहा है, precipitation and temperature, आपने पढ़ावा पीछे है कि temperature और precipitation, दोई चीजें count हो रहे हैं, उसी ग्राफ से बरबार सवाल बना रहे है, question number 27, adaptation in organism can be, अब देखिए अंगले topic में मैं से, अर्डिक एक एक अर्डिक बढ़ रहे है, adaptation in organism can be, adaptation कई प्रकार का हो सकता है, वो morphological भी हो सकता है, वो behavioral भी हो सकता है, और वो physiological भी हो सकता है, ठीक है, तो answers भी T, आईए, question number 28, how does a kang kangaroo rat cope with North American desert, kangaroo का है, metatheria, यह American, North American desert में कैसे रह लेता है, तो water requirement is met by internal observation of stored fat, stored fat से अपने water की जरौत को पूरी करता है, it can concentrate its urine, अपने urine की concentration को बढ़ात लेता है, जिसे की water का minimum loss होता है, और minimum water is used to remove excidity product, not very concentrate, तो हर सूरत में पानी का कम इस्तेमाल कर रहे है, जिसे की water का minimum loss होता ह जब भी इसको समझाया आती है, तो फिल्हाल इसी लिए ये dessert में रह लेता है, तो answers would be deep, ये प्रकार का adaptation है, physiological adaptation, अभी हमने पीछे बात करी की तो दूसरा example मिले, question number 29, read the following statement, पूरे statement को पढ़िएगा, उसके बाद इसमें हमें correct छाटना है, देखे, interspecific competition is more severe than interspecific, देखे, interspecific competition severe नहीं होता है, क्योंकि दो species के बीच में, interspecific ज्यादा severe होता है, इस तरह ये गलत हो गया, आपस में competition ज्यादा मुश्किल है, interspecific में, अब हमारे में और share में competition नहीं होने जा रहा है, ये बात याद रखे, तो गलत हो गया, resources may not be limiting for the competition to occurs in the case of interference competition, interference तो किसी को के भी हो सकता है, किसी की वज़ा से, कोई interfere कर रहा है किसी की चीज़ों में, तो वहां resources important नहीं है, यही वो competition है, जहां resources important नहीं करते है, matter नहीं करते है, तो यह हमेशा जरूर नहीं है, कि completion resources सेम होता भी होगा, resources ना सेम होता भी हो सकता है, and such kind of competition is known as interference competition, NCRD mentioned है, ecologically हर भी और are predator, yes हो सकते है, predator maintain species diversity, yes, बिलकुल, क्यों, क्योंकि वो intra-specific competition नहीं होने देगा, इसलिए वो maintain कर लेगा, hyper parasite or parasite over other parasite, yes, hyper parasite क्यों होता है, parasite के उपर parasite, hyper parasite, तो 1, 2, 3, 4, 1 गला से तो कैसे हो सकता है, यह भी गर नहीं हो सकता, second, third, fourth, fifth, answer सो BB, question number 30, which are the following is a zerophytic adaptation, कौन सा zerophytic adaptation है, अब zerophytic क्यों होता है, जहाँ पर पानी की scarcity हो, अब पानी के गर scarcity होगे, तो पानी का loss बहुत कम करेंगे, इससे हम अपने पानी को बचाएंगे, तो absence of cam, कोई मतलम नहीं है इसका, presence of thin cuticle, देगे, thin cuticle नहीं होना चाहिए, होना क्या चाहिए, अगर thick cuticle होती तो हमारा answer हो ज happens as a result of altitude sickness, जब हम पहाडों पे जाते हैं, तो हमारे बॉड़ी में nausea, fatigue, जी घबड़ाना, heart में palpitation की बात कर सकते हैं, ब्रीधिंग रेट हमारी बढ़ जाती है, और बीशी का production बढ़ जाता है, उन सारी शुचों को compensate करने के लिए, ये एक परकार की altitude sickness, एक परकार की बिमा हमारी है, जब पाड़ों पे जाते हैं लोग, तो वो थोड़े टाइम के लिए होता है, फिर बात में रेट हो जाता है, बैंडिंग एफिनिटी हमोगलोबिन की घट जाती है, याद रखिएगा, ये बहुत important point है, तो arbitrary protection बढ़ जाएगा, breathing rate बढ़ जाएगा, नाजिया fatigue, नाजिया मतलब जी मसला ना, और याद रखिएगा, नाजिया प्रोसीट्स, और पिटिक, ये डैसिव सिस्टम का सवाल है, तो कुश्चा नंबर 32, which other falling is correct, कौन साइस में से सही है, ये सारी option है, नहीं चाह रही है, पहला option कहा है, Antarctic fishes can survive below 0 degree centigrade, because they have antiphysic solute, ये पूछा भी ऐसा वालेंस जाटी ने, तो याद रखिएगा, ये सही है, Antarctic fishes 0 degree की नीचे रह लेती है, क्यों रह लेते हैं, क्योंकि इन में ये सारा, जो एक्जामपल है, वा अडप्टिशन का है, क्योंकि इन में antiphysic solutes पाया जाते हैं, जो body, कोई substance को freeze नहीं होने देत आरकी वेक्टिरिया का इन 4 is in a hot spring, deep sea hydrothermal vent, where temperature is above, याद रखिएगा, आरकी वेक्टिरिया रह लेता है, सो से उपर डिक तंपरेचर में भी, क्यों, क्योंकि यहां पे, इनके अंदर एक special mechanism होती है, इतर linkage होता है, cell wall में और cell membrane में special points होते हैं, desert lizard lacks the physiological ability to keep with extreme temperature, but manage the body temperature by behavioral means, अपना बेओहार बदल लेते हैं, यह behavioral adaptation करते हैं, physiological नहीं, अब वो क्या होता है, उसके लिए आप NCRT प्रट के इक बार देखिएगा, तो answer सुर्भी D है, which of the following is not anatomical adaptation of hydrophytes, देखना है, कि यहां पे hydrophytes के लिए कौन सा adaptation नहीं है, तो presence of aranchyma in abundance, presence of aranchyma in abundance, देखिए, hydrophytes में aranchyma होती है, तो इस बात का इससे कोई मत्तब नहीं है, cuticle thick, no sense of this, आप याद रखेंगे, यहां पे ऐसी कोई बात हमें नहीं करनी है, बट फिर भी, ठीक cuticle का यहां कोई sense नहीं लग रहा है, क्योंकि, अच्छा, not pusha, yes, बिल्कुल से, thick cuticle यहां पे नहीं होना चाहिए, ठीक है, answer से B, जाइलम poorly developed, इसका कोई sense से नहीं है, question number 34, which are the following features is common for both zerophyte as well as halophyte, याद रखेंगे, दोनों के लिए कौन सा common है, तो कहरें कि, presence of thick cuticle on the leaf and stem, epidermis, नहीं, presence of sunken estomata, well developed vascular tissue, जो halophyte, अब देखें, target क्या है कि, हर सूरत में दोनों जगा हो, तो दोनों जगा क्या होगा, यह सब सही लग रहा है, चाहे आप thick cuticle की बात करें, चाहे आप sunken estomata, क्योंकि दोनों पानी का loss नहीं करने देना चाहते हैं, ठीक है, तो thick cuticle भी हो सकता है, sunken estomata भी हो सकता है, क्या बोलेंगे, इसे बोलते हैं, जब किसी ecotone में overlapping areas में, ecotone क्या होता, overlapping areas, वहाँ पे कोई species की diversity ज़्यादा होती है, उसे edge effect कहते हैं, और जो species पाए जाती है, उसे edge species कहते हैं, तो answer सुर्भी, आप मिल गया होगा, यह answer, question number 36, mutualism and proto-corporation can be represented as, अब देखें, mutualism और proto-corporation में दोनों को फाइदा होता है, तो plus plus, whereas predation and parasitism can be represented as, तो क्या होगा, plus and minus, question number 36, इसका answer क्या हो जाएगा, answer सुर्भी B, plus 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 minus, question number 37, which other following is the case of mutualism, जिसमें दोनों को फाइदा हो, आप देखें, में दोनों को फाइदा किसमें हो रहा है, lichen में, yes, algae, fungi दोनों को होता है, mycorrhiza में, plant को भी होता है, और fungi को भी होता है, fig and wasp, दोनों को होता है, एक को reward मिलता है, और एक को कहीं न कहीं pollinate हो जाता है, तो answer सुर्भी D, में दोनों को फाइदा हो जानि मुशियलिजम क्या होता है यह भी पढ़ लिया है और मुशियलिजम के ग्जामपल भी हो गए अगला अब आप देखिये सी अनिमोन और हर्मिट का एक ग्जामपल आपको पता होना चाहिए तो क्या होगा इसका अंसर बताएज जरए सी अनिमोन हर्मिट का एक ग्जामपल यहां पर NCRT ने तो नहीं लिखा है, but itself it is a type of protocopulation, याद रखिये, नहीं लिखा NCRT ने बट फिर भी याद रखिये, question number 39, the interaction between clone fish and sea animal is the type of, इस ते ज़्यादा confusion मैं और आप में को नहीं दे सकता, एक बार आप से कह रहा हूँ कि यह क्या है, दुबारे एक दुसरा सवाल पू protocopulation कर देना, और अगर clone fish और sea animal लिखा होगा तो commonsalism कर देना, फिर से सुन लेजे, sea animal, herbid crepe, protocopulation, sea animal, clone fish, commonsalism, question number 40, keystone predator can maintain species diversity in the community if, कब करेगा, फिर से सुनियेगा, keystone, की स्टोन, की स्टोन, आपने तो अंजर कर दिया होगा अब तक, बहुत तेज करते हैं भाई, कैसे हो सकते हैं, बताएं, चलिए, मैं डारेक्ट आंसर पर देता हूँ, pray on community dominators, अगर यह predator पे dominant है, तो यह control कर लेगा, तो की स्टोन predator can maintain species diversity in community if they, if they, क्या, pray on community dominators, अगर यह dominant होगा, तो कर लेगा, चलिए, बर्थ रेट in the population is represented by, अब बर्थ रेट कैसे होती है, देखिए चाहिए बर्थ रेट हो, चाहिए डेथ रेट हो, आपको यह तो डारेक्ट याद होता है, कि डेल्टा एन, अपान एन, इन्टु डेल्टा टी, टे एन के डेल्टा एन का है, चेंज इन दा पॉपलिशन पर एक साल में, एन का है, इनिशिल और यह पूरा वर्स है, तो यह टोटल चेंज आ जाता है, तो आंसर सुन भी ए, अच्छा सवाल है, आ सकता है, इस्मालर एनिमल टेंट टु लॉस हीट फस्टर देन लार्ज रखिएगा, higher surface area value ratio, so that's why वो बहुत जल्दी अपने हीट को लॉस कर देते हैं, question number 43, पुछा जा रहा है, सवाल अच्छा सवाल है यह, कि future the following is not possessed by an individual organism, but by a population, okay, तो birth rate and death rate, यह population की property है, और birth और death, individual की property है, sex ratio, population की property है, बटकि sex, male या female, individual की property है, तो birth, death, यह population की नहीं, individual की है, तो answer क्या हो जाएगा, c, question number 44, study the age pyramids on video, and choose the correct option, तो भहिया, इसकी study कर लिजेगा, और उसके बाद इसका answer करिएगा, तो पहला option, अब देगे, यह जो हमारा है, यह, actual में क्या है, यह expanding है, है, यह हमारा क्या है, और expanding है, और triangular है, तेक है यह त्रांगुलार है, यह हमारा क्या हो जाएगा, वेल सेफ है, यह हमारा कैसा है, अर्न सेफ है, अर्न सेफ दिख रहा है, तो earn shape इसमें दिया हुआ तो गलत हो गया well shape इसमें दिया रहा है तो गलत हो गया earn shape इसका हो सकता है लेकिन इसको tangler का है तो यह गलत हो गया तो answer should be c expanding, well shape and pyramid showing negative growth इसमें देखेगा यहां negative growth हो रही है यहां constant है और यहां positive growth है पूरे को mark कर लिजेगा इसी से हमारा अगला सवाल भी लगेगा कौन सा है पूछ रहे हैं कि find out incorrect match तो पूछ रहे हैं triangular जो है वो young होता है yes होता है triangular वाला young होता है well shape pyramid जो है वो stable होता है well shape yes earn shape positive जी नी earn shape जो है वो negative होता है तो 45 cancer क्या हो गया b question number 46 in which of the following is pyramid the proportion of pre-reproductive individual is very high in comparison to reproductive अब देखिए ऐसा कहा होगा ऐसा सिफ आपको मिलेगा 46 में answer क्या हो जाएगा b triangular में मिलेगा अभी आप से कहा ना triangular में मिलेगा तो यह जो triangular है उसमें post reproductive कम होते हैं productive जादा होते हैं तो इसलिए यह जरूर याद रखें पुरा सेफ मैंने तीन सवाल जब को करा दिये हैं यही तीन question basically बेहर इंपोर्टेंट हैं और यही पूछे जाएंगे exam में इसमें कोई और नय सवाल बनता हो नहीं देखता question number 47 which statement describe how climate might change if earth was 75% land and 25% water चलिए इसको भी देख लेते हैं देखें अगर प्रतिवी पे 75% land हो जाए और 25% water हो जाए देखेंगे exact क्या होगा यह तो नहीं कह सकते हैं लेकिन अगर सब पानी के बजाए land हो जाएगा तो temperature दिन में बढ़ जाएगा क्योंकि dessert शुरुआत में बनने की उम्मीद है तो शुरुआत में डिजर्ट बन सकता है temperature बढ़ जाएगा रात में temperature कम हो सकता है exact क्या होगा God knows बट फिर भी answer should be C earth daytime temperature would be higher and nighttime to be यह और बाकी option इससे relevant नहीं है question number 48 the main reason polar reasons are cooler than the equator main reason क्या है देखे main reason यह है कि polar reason में light की availability नहीं हो पाती एक reason तो यह है तो कहरे main reason polar reason are polar अब light की availability नहीं हो पाती तो इसका क्या मतलब है इसका मतलब है जो ice है वो जल्दी पिघलते नहीं है तो ice रह जाते हैं इसलिए हमारा polar areas है वो काफी ठंडा होता है तो easily हम answer इसमें क्या करेंगे ए answer करेंगे there is more ice at the polar poles लेकिन कुछ लोग answer C करना चाहते हैं तो दूर नहीं होता सब पहुच नहीं पाती light याद रखिएगा तो कुश्च नमबर 49 फाट इंट्रेक्शन इग्जर्ट बिर्जन कैटल एगरेट और ग्राजिंग कैटल में अगर आप देखें तो यहाँ पर answer हो जाएगा भी हमारा क्योंकि कैटल एगरेट को तो फाइदा होता है लेकिन ग्रेजिंग कैटल को कोई फाइदा नहीं होता ठीक है तो भी answer होगा आपने पहड़ा होगा अगले सब्सक्राइब कुश्च नमबर 50 क्या स्टेट करते हैं टू इस्पीस अगर सेम निके में रह रहे हैं वह एक साथ नहीं रह सकती यही है कम्रेटिव इक्सलिजन याद कर लीचे इसको और इसमें कोई समझने माली बात नहीं है पाकी रिटियल में आप एक बार पढ़िए और हम लोग जब रिजन अभी क्रेस कोस वाला जब लेक्शर डालेंगे तो उसमें काफी अत्तर इक्स्पें करेंगे इसमें क्या होता है कि रिटियन करना नूटियन दुबारा कैसे मिलेगा जब चीजें तूटके गिरेंगी पतियां रूटके गिरेंगी चीजें उसमें सामिल हो जाएंगी एसमिलेट कर जाएंगी तो फिर से दुबारा रिटियन होके आएंगी तो ऐसा कहां मिलता है आटम and spray question number 52 in a tight pool 18 species of the invertebrate were reduced to 10 after one species were removed एक के घटने से 18 से 10 हो गई इसका क्या मतलब है एक के घटने से 18 से 10 हो गई तो इसका मतलब है कि क्या वो हर्वी ओर थी पैथोजन थी नहीं वो की स्टोन इस्पेसी थी मेन इस्पेसी की गायब हो जाने से इस देदिक्कत आ सकती है question number 52 यह आपको समझना होगा हर बात को समझा पाना बहुत मुश्किल है तो कि टाइम बहुत कम होता है Cornels conducted experiment on the rocky coast of the Scotland on the barnacle to prove क्या प्रूफ किया यहां से यही प्रूफ किया कि competitive exclusion इसको प्रूफ करता है detail इसकी एक बार पढ़िएगा आपको आना चाहिए I hope so कि आपको आता होगा question number 54 why climbing a mountain we can observe transition बहुत अच्छा सवाल है यह और exam में आभी सकता है क्या जब भी हम mountain पर चाड़ते हैं तो हम क्या observe करते हैं और जो की analogous होगा किसके तो जैसे चाहिए हम पहाड़ों पर चाड़ते हैं तो वो किसके analogous होगा at depth in the ocean जो पहाड़ों पर देख रहा है वही हमें देखेगा या दूसरा कह सकते हैं कि in a community in a different season in a ecosystem as it evolved over time in a way home are different related तो देखें यह हमें मिलेगा जैसे जब पहाड़ों पर जाएंगे हमें वैसे ही मिलता है जैसे बायों मिलता है अलग अलग में जैसे कभी tropical कभी subtropical कभी trumpet कभी tundra इस तरीके से मिलता है तो वैसे ही बात एक दम है same यह आप जरूर चेक करें question number 55 a population of rabbit has an annual per capita बतब a population of rabbit has annual per capita कितनी है 0.06 कितनी है 0.06 okay और death कितना है 0.02 calculate and estimated the number of individuals added अब दीए यह guess करना है आपको इसमें से घटा देंगे तो आप कितना हैगा 0.04 और अगर 1000 में calculate करेंगे तो 40 individual add हो जाएगे यह एक individual की बात थी तो per capita में 1000 के reference में कितना हो जाएगा per year 40 add हो जाएगे 0.4 आया है मारा total calculation इसलिए 40 हो जाएगा if in a pond यह सब आपको calculate करना speed से if in a pond there are 20 lotus plant last year reproduction 8 new plant are added अब देगे अगर 20 total थे और 8 add हो गया है तो कितना जाएगा याद करिएगा delta N upon N into delta T या 1 कर देंगे delta T तो यह कितना जाएगा 0.4 यही तो हमने अभी आपको यहां पी समझा जा कैसे करने के लिए तो 0.4 56 cancer क्या हो जाएगा A 57 उसी के असपास का सवाल यह भी है जैसा वो है तीन सवाल लगा था एक तरीके के है 57 यह अच्छा सवाल है कि if there are 50 trosophila in a lab and 3 of these are dead 50 की बात कर रहा है याद रखना 100 टरना पड़ाएगा इस तभी सवाल लगेगा 50 trosophila in a lab 3 तो 100 में कितना हो जाएगा 6 आप करिये तो then per capita क्या होगा तो अगर 100 में 6 तो 1000 में कितना 0.06 याद कर ले न तो यह आपको ऐसे ही करना है इसको calculation आप करना answer आपका यह हैगा 1.06 इसमें समय मत दीजिए बहुत फटा-फटा ऐसे ही करना होगा तभी आप अच्छे से इसको enjoy कर पाएगे Caring Capacity के बारे में बात कर रहा है तो Caring Capacity क्या होती है Maximum जो रह पाए उस particular mahal में तो option पाढ़ लिजेगा option पाढ़ लिजेगा इसमें the term used to describe the stress in a population undergo limited resource maximum population size that particular environment support mark कर ले न maximum environmental size that particular support तो बस यही आपको mark करना है ओके तो यह तो था question number 50 अब भी बढ़ गया है पैक करना पड़ेगा 8 तो carrying capacity क्या होती है जो maximum support करें रहने के लिए तो answer should be C question number 59 which other following is correct the case selection अब देखे case selection और our selection क्या होता है इसके लिए वैलक्स हम आपको वीडियो बना के बताएं के बहुत जल्द बिदिन टू डेज तो फिलाल यहां पर आपको कर सकता हूं कि case selection stabilizing population के लिए होता है इसमें large size होती है reproductive capacity कम होती है और chances of survival बहुत अच्छे होते हैं याद रखिएगा तो off spring with good chances of survival बहुत अच्छे सवाल बनते हैं